मैं एक टैक्सी ड्राइवर था। मेरा जन्म एक गरीब परिवार में हुआ था। पाँच भाइयों में मैं अकेला ज़िंदा बचा था। मैंने कभी स्कूल का मुँह नहीं देखा था। मेरी उम्र जब दस साल की थी तभी मेरी माँ मर गई थी और मेरे बाप ने मुझे एक लोहार के यहाँ काम पर लगा दिया था। सारा दिन भट्टी के आगे बैठकर मैं लोहे का पंखा चलाता था। महीने में मुझे मेहनत के जो पैसे मिलते थे उन पैसों को मेरा बाप शराब में उड़ा देता था। आठ साल तक मैंने लोहार की दुकान पर काम किया था तभी मेरे शराबी बाप की मौत हो गई थी। बाप के मरने का मुझे जरा भी दुख नहीं हुआ था, क्योंकि अब मैं पूरी तरह आज़ाद हो गया था। कुछ गलत लड़कों के साथ मेरा उठना बैठना हो गया था। बीस साल का होते होते मैं पक्का शराबी जुआरी बन चुका था। एक करीबी रिश्तेदार को मुझ पर दया आ गई। उसी ने भाग दौड़ करके मेरी शादी करा दी थी। मेरी औरत ज़्यादा खूबसूरत तो नहीं थी पर मुझसे कई गुना अच्छी थी। मैंने हमेशा से ही अपनी बीवी को इस्तेमाल की चीज़ समझा था। अब मैं दो बच्चों का बाप बन चुका था। फिर भी बच्चों के लिए एक बाप की क्या ज़िम्मेदारी होती है इसका मुझे पता नहीं था। बीस साल की उम्र में मैं माहिर ड्राइवर बन गया था। तभी से मैं टैक्सी चला रहा था। अब मेरी उम्र बत्तीस साल के करीब थी। मैं जितना शौकीन था उससे कहीं ज़्यादा मेहनती भी था। मैं सुबह छह बजे टैक्सी लेकर घर से निकल जाता था और रात के ग्यारह बजे के बाद ही लौटता था। मैं चार सौ से छह सौ तक रोज़ाना कमा लेता था। इतना कमाने के बाद भी मेरे घर की माली हालत ठीक नहीं होती थी क्योंकि मुझे शराब पीने के अलावा कोठे पर जाने का भी शौक था। एक रात की बात है, एक रात को मैं स्टेशन के बाहर सवारियों का इंतज़ार कर रहा था। थोड़ी देर पहले एक एक्सप्रेस ट्रेन प्लेटफॉर्म पर आकर रुकी थी। कुछ सवारियाँ गेट से बाहर निकली तो मैं मुस्तैदी से खड़ा हो गया। कुछ सवारियों से मैंने टैक्सी के लिए पूछा भी था लेकिन सवारियों ने मना कर दिया। कुछ सवारियों को टैक्सी की ज़रूरत नहीं थी। जिन्हें ज़रूरत थी वे अपने परिवार के साथ थे। उन्होंने शक्ल देखते ही मुझको मना कर दिया था। क्योंकि शराब के नशे में डूबा मैं शक्ल से ही बदमाश लगता था। मैंने कलाई में बंधी घड़ी की तरफ़ देखा, रात के ग्यारह बज रहे थे। एक ट्रेन के आने का समय हो गया था। शायद मुझे कोई सवारी मिल जाए, यह सोचकर मैंने बीड़ी सुलगा ली। रात के ग्यारह बजकर तीस मिनट ट्रेन प्लेटफॉर्म पर आई। सवारियाँ जल्दी जल्दी स्टेशन के गेट से बाहर निकल रही थीं। मैं सवारियों पर नज़रें दौड़ाने लगा। अचानक मेरी नज़र एक लड़की पर पड़ी तो मेरी आँखों में एक अजीब सी चमक उभर आई। मैं तेज़ी से उस लड़की की तरफ़ लपका और उससे पूछा, मैडम क्या आपको टैक्सी चाहिए? हाँ चाहिए, उस लड़की ने मेरी तरफ़ बिना देखे ही जवाब दिया। कहाँ जाना है आपको? शिवनगर, लड़की ने जवाब दिया। चलिए, कहकर मैंने लड़की के हाथ से बैग ले लिया। कुछ ही दूर टैक्सी स्टैंड पर मेरी टैक्सी खड़ी थी। मैंने डिग्गी खोलकर बैग उसमें रखा और फिर अपनी सीट पर जाकर बैठ गया। तब तक लड़की पिछली सीट पर बैठ चुकी थी। वह लड़की बीस बाईस साल के आस-पास थी। वह बेहद खूबसूरत थी। पहनावे से वह अमीर और हाई सोसाइटी की लग रही थी। वह शायद किसी सोच में गुम थी तभी तो उसने मेरे ऊपर ध्यान नहीं दिया था वरना मेरा चेहरा और शराब के नशे में डूबी मेरी आँखें देखकर वह मेरी टैक्सी में कभी ना बैठती। लड़की पिछली सीट पर अधलेटी सी आँखें बंद किए हुए थी। मैं सामने लगे शीशे में से उसे बार बार देख रहा था। रेलवे स्टेशन से शिवनगर का रास्ता महज चालीस मिनट का था। मैं धीमी रफ्तार से टैक्सी चला रहा था। उस लड़की ने मेरे अंदर उथल पुथल मचा रखी थी। मेरा ध्यान टैक्सी चलाने में कम उस लड़की पर ज़्यादा था। मैं जितना उस लड़की को देख रहा था मुझ पर उतना ही एक नशा सा छा रहा था। जवान लड़कियों को देखकर मेरे खून में गर्मी पैदा हो जाती थी। एक बार स्कूटर पर जा रही एक लड़की को घूरते हुए मैं अपने होश खो बैठा था। नतीजा कि पिछले हिस्से से जा टकराई थी। इत्तेफाक से मैं बच गया मगर टैक्सी को काफी नुकसान पहुँचा था। लेकिन इसके बाद भी मैं अपनी हरकतों से बाज़ नहीं आया था। मेरा दिमाग और ध्यान कार में बैठी लड़की पर ही लगा था। अचानक तीन महीने पहले की एक घटना याद कर मेरे अंदर धीरे धीरे वासना का शैतान जागने लगा। हुआ ये था कि उस रात मैं कुछ सवारियों को रेलवे स्टेशन छोड़ने आया था। रात के तकरीबन ग्यारह बज रहे थे। शायद कोई सवारी मिल जाए इसके साथ मैं सवारी मिलने का इंतजार करने लगा था। कुछ ही देर में मुझे एक सवारी मिल गई थी। वह एक लड़की थी और उसे मानेक कॉलोनी जाना था। उसे टैक्सी की जरूरत थी। उसने कई टैक्सी वालों से बात की थी। रेलवे स्टेशन से मानेक कॉलोनी काफी दूर था। तकरीबन एक घंटे का रास्ता था। ज्यादातर टैक्सी वालों ने रात को इतनी दूर जाने से मना कर दिया था। कुछ टैक्सी वाले वहां जाने के लिए तैयार भी हुए मगर उन्होंने किराया बहुत ज्यादा मांगा। आखिर में लड़की का सौदा मुझसे पड़ गया था। वह लड़की कम उम्र की वह खूबसूरत थी। सफर में बोरियत से बचने के लिए लड़की टाइम पास करने की नीयत से मुझको अंकल पुकार कर बातें करने लगी थी। मैं उसके सवालों का जवाब देने के साथ साथ खुद भी उसके बारे में पूछताछ करने लगा था। उस लड़की का नाम पूनम था। पूनम अपने घर से दूर एक शहर में पढ़ती थी। वहां एक हॉस्टल में रहती थी। कुछ दिनों की छुट्टियों में वह अपने घर चली आई थी। पूनम ने अपने आने की खबर घरवालों को नहीं दी थी। अगर वह फोन कर देती तो उसे स्टेशन पर लेने कोई आ जाता। पूनम ने जानबूझकर नहीं बताया था। वह अचानक अपने घर पहुंचकर घरवालों को चौंका देना चाहती थी। ज्यादा रात होने की वजह से सड़क पर दूर दूर तक सन्नाटा था। पूनम से बात करते हुए मैं टैक्सी चला जरूर रहा था मगर मेरा मन कहीं और भटक रहा था।
मेरे साथ गोरी रंग की जवान और हसीन लड़की थी, जिसके जिस्म से भीनी भीनी मदहोश कर देने वाली खुशबू आ रही थी। मुझ पर एक अजीब सा नशा हावी होता जा रहा था। मैंने एक बेहद घटिया और भयानक फैसला कर लिया। उस रात मैं ड्राइवर से दरिंदा बन गया था। मैंने टैक्सी एक सुनसान जगह पर रोक दी थी। इससे पहले कि पूनम कुछ समझ पाती, मैं कार के अंदर ही उस पर टूट पड़ा था। पूनम तो जैसे एकदम से हैरान ही रह गई थी। उसे मुझसे ऐसी उम्मीद हरगिज़ नहीं थी। पूनम रोते हुए मुझे छोड़ देने के लिए गिड़गिड़ाने लगी थी, पर उसके रोने गिड़गिड़ाने का असर मुझ पर नहीं हुआ था। फिर पूनम रोना छोड़ मेरा विरोध करने लगी थी। अचानक मैंने सीट के नीचे रखा चाकू निकाल लिया और बोला, सुन लड़की, अगर ज़्यादा फड़फड़ाएगी तो इसी चाकू से तेरी गर्दन काट डालूँगा। इस सुनसान जगह पर तुझे बचाने कोई नहीं आएगा। जान प्यारी है तो जैसा मैं कहता हूँ वैसा ही कर। पूनम पर इस धमकी का असर पड़ा। वह मासूम लड़की मौत के डर से बुत सी बन गई थी। अब मैंने उसके होठों पर अपने होंठ रख दिए, फिर उसको बेतहाशा चूमने लगा और उसके जिस्म से खेलने लगा। जब मैं शांत हुआ तो देखा वह एकदम शांत थी। उसकी आँखों से आँसू निकल रहे थे। मैं उसे वहीं सड़क किनारे छोड़कर रफूचक्कर हो गया था। आज बहुत दिनों बाद मुझको सुनहरा मौका मिला था, जिसे मैं अपने हाथों से जाने नहीं देना चाहता था। मैंने अपनी तरफ से बातचीत की शुरुआत की, पर वह लड़की ने मेरे किसी भी सवाल का जवाब हाँ या ना से ज़्यादा शब्दों में नहीं दिया। काफी सोचने समझने के बाद मैंने फैसला किया कि मैं उसके साथ मनमानी ज़रूर करूँगा। बाद में चाहे जो कुछ भी होता रहे। सड़क पर सन्नाटा था। मैं मन ही मन लड़की की इज्जत से खेलने का तरवाना बुनने लगा था। शिवनगर से एक किलोमीटर पहले एक दूसरे शहर को सड़क जाती थी। वह सड़क ज़्यादातर सुनसान रहती थी। मैंने टैक्सी उसी सड़क पर मोड़ दी थी। कार में बैठी लड़की को अपने रास्ते का पता था, इसीलिए उसने फौरन मुझसे गलत रास्ता होने की बात की, पर मैंने उसकी बात पर अनसुनी कर दी। खतरा महसूस करके लड़की विरोध करने लगी तो मैंने एक जगह टैक्सी रोक दी और सीट के नीचे से चाकू निकाल कर दहाड़ा, सुन लड़की, अगर जरा भी आनाकानी की तो मैं पेट फाड़ दूँगा। मेरी भयानक आँखों में वासना के लाल लाल डोरे तैर रहे थे। लड़की को धमकी देकर मैं उस पर टूट पड़ा। तभी उस लड़की ने मुझे ऐसी लात मारी कि मैं बेहोश हो गया। अगले दिन जब मुझको होश आया तो अपने आप को अस्पताल में देखकर मैं चौंक पड़ा। दर्द से मेरा पूरा बदन दुख रहा था। कल रात के सीन मेरे ज़हन में घूमे तो मेरा पूरा जिस्म कांप उठा। कल रात मैं दरिंदा ज़रूर बना था, लेकिन कामयाब नहीं हो सका, क्योंकि कल रात वाली लड़की पहले वाली लड़की की तरह कमज़ोर नहीं थी। वह लड़की मुक्केबाजी और कराटे में माहिर थी। उस लड़की ने मुझको बहुत पीटा। लड़की ने एक जोरदार लात मेरी दोनों टांगों के बीच में मारी थी। इसके बाद मुझे कुछ होश नहीं था। मैं अस्पताल कैसे पहुँचा, कब पहुँचा और किसने पहुँचाया, इसका मुझे कुछ पता नहीं था। मैंने डॉक्टरों से जब यह खबर सुनी तो मानो मेरी जान ही निकल गई। डॉक्टरों ने बताया कि उन्होंने मेरी जान तो बचा ली, मगर अब मैं कभी पिता नहीं बन सकता था। क्योंकि टांगों के बीच चोट लगने से मैं हमेशा के लिए नामर्द बन चुका था। अब मैं अपने किए पर पछता रहा था, लेकिन अब कोई फ़ायदा नहीं था। क्योंकि मुझको मेरे किए की सज़ा मिल चुकी थी। तो दोस्तों, यह कहानी यहीं पर ख़त्म होती है। आप लोगों को यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।